Hello learners, welcome back to my YouTube channel. And इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ पार्ट 33 जो मैंने एमसीक्यूज़ की सीरीज स्टार्ट की हुई है PGT COMMERCE के लिए, और पार्ट 1 टू पार्ट 32 की जो वीडियोस हैं उनकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। एंड काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिस्कस हो चुके हैं, तो आप लोगों को ज़रूर उनकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। जितनी ज़्यादा आप लोग एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप लोगों के लिए बेटर है। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं पार्ट 33 को। फर्स्ट है हमारा question, which of the following can not be classified as auxiliary to trade. देखिए आपको पता है हम लोग पढ़ते आ रहे हैं प्लस वन से ही ट्रेड होता है और ऑक्सिलियरी या फिर जिसको हम एड्स टू ट्रेड भी बोलते हैं, यानी कि ट्रेड क्या होता है आपका buying and selling of goods and services, और एड्स टू ट्रेड मतलब ये हेल्प करती हैं सर्विसेज ऐसी जो ट्रेड को फैसिलिटेट करती हैं, लाइक ट्रांसपोर्ट हो गया, अब गुड्स को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे लेके जाना है तो ट्रांसपोर्ट करते हैं। वेयर हाउसिंग में हम लोग क्या करते हैं, वेयर हाउसिंग में होता है कि गुड्स को स्टोर करके रखा जाता है, इंश्योरेंस करवाते हैं रिस्क से बचने के लिए, बैंकिंग फैसिलिटीज़ होती हैं, कम्युनिकेशन, ये सारी एड्स टू ट्रेड आ जाती है। अब हमसे पूछा है कि कौन सा नहीं है ऑक्सिलियरी टू ट्रेड, सो हमारा आंसर आएगा माइनिंग, बिकॉज अगर मैं माइनिंग की बात करूँ तो ये तो इंडस्ट्री का एक टाइप है, ठीक है। आप लोगों को प्लस वन में ही बिजनेस में मतलब सिखाया जाता है ट्रेड, एड्स टू ट्रेड, तो आपका बेसिक लेवल भी बहुत ज़्यादा क्लियर होना ज़रूरी है अपने PGT COMMERCE के एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। सो आपको पता होना चाहिए एड्स टू ट्रेड क्या है एंड ट्रेड क्या है। नेक्स्ट है question, a market where there is a single buyer. ध्यान से समझना है, सिंगल बायर की बात हो रही है, सिंगल सेलर की नहीं। देखो सिंगल बायर जब हम बोलते हैं तो उस मार्केट स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं मोनोपोसोनी, ठीक है। और इसको अगर हम दूसरे लैंग्वेज पे बात करें तो मोनोपोसोनी को हम बायर्स मोनोपोली भी बोलते हैं, बायर्स की मोनोपोली। आपने मोनोपोली सुना हुआ है, उसमें क्या होता है, सिंगल सेलर होता है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे सेलर की मोनोपोली होती है। बट जो हम मोनोपोसोनी की बात कर रहे हैं वहाँ पर बात होती है सिंगल बायर की, ध्यान रखना जो खरीदने वाला है। ओके, सो इसको हम लोग बायर्स की मोनोपोली भी बोलते हैं, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, अदर नेम्स आप लोगों को अपनी कॉमर्स टर्मिनोलॉजी के पता होने चाहिए। सो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर हमारा फर्स्ट आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, देखो आपको ओपनिंग कैपिटल 50,000 दी गई है एज ऑन अप्रैल फर्स्ट 2018, ओके, और एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस की गई 10,000 ऑन जनवरी 1 2019 को। इंटरेस्ट कितना चार्ज किया जाता है, 10% इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ओके। तो amount of interest on capital shown in profit and loss account on thirty first March. तो सबसे पहले आप देखिए 50,000 तो वो पूरा हमारे पास 12 मंथ्स के लिए है, तो उस पर तो पूरा साल का इंटरेस्ट लगेगा।
आपका टेन परसेंट, ये कितना आ गया पाँच हज़ार, क्योंकि टेन परसेंट पर एनम है ना, तो पूरे साल का पाँच हज़ार। लेकिन दस हज़ार जो एडिशनल है वो आप देखिए जनवरी वन टू थाउजेंड नाइनटीन को इंट्रोड्यूस किया गया है, तो जनवरी फरवरी मार्च थ्री मंथ्स हो गए, तो आप टेन थाउजेंड का टेन परसेंट निकालेंगे तो वन थाउजेंड। अब वन थाउजेंड तो पूरे साल के लिए है, हमने थ्री मंथ्स के लिए निकालना है। इसको जब आप सोल्व करते हैं तो टू फिफ्टी आता है, तो फाइव थाउजेंड हमारे वो वाले, टू फिफ्टी ये वाले, तो हमारा जो आंसर आएगा that will be five two five zero. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। तो आपने ये देखना होता है कि जब एडिशनल कैपिटल डाली है तो वो कितने मंथ्स के लिए है। ओके, नेक्स्ट है question, a situation in which an employee notifies authorities of wrong doing in an organisation. देखो आप लोगों को ये है कि मान लो जो एम्प्लॉय है, ठीक है, एक एम्प्लॉय है ऑर्गेनाइजेशन का, उसको लग रहा है कि उसकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे एथिकल अनएथिकल कंडक्ट है, यानी कि जो सही नहीं है, तो इसके बारे में अगर वो नोटिफाई कर रहा है अपनी ऑर्गेनाइजेशन में जो हो रहा है, तो इसके लिए जो हम कॉमर्स में टेक्निकल टर्म यूज़ करते हैं दैट इज़ विसल ब्लोइंग। ध्यान रखना, विसल ब्लोइंग मतलब आप जिस ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम कर रहे हो वहाँ पे अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसके बारे में जब आप नोटिफाई करते हैं तो इसको हम लोग विसल ब्लोइंग बोलते हैं। जो एम्प्लॉय ये कर रहा है, मतलब जो कंप्लेंट कर रहा है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, विसल ब्लोअर। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन पीवी रेशो, जिसको हम प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो भी बोलते हैं, ये इनमें से किसके बीच में रिलेशनशिप दिखाता है? फर्स्ट है कंट्रीब्यूशन एंड सेल्स, सेकंड है contribution and profit, C third है फिक्स्ड कॉस्ट एंड कंट्रीब्यूशन, और फोर्थ आपको दिया हुआ है profit and sales. Fourth option में आप यहाँ पे नन ऑफ दीज करेंगे, अदरवाइज आप फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन में कंफ्यूज हो सकते हैं। आपको देखो पीवी रेशो के फॉर्मूलाज पता है, हमारे पास बहुत सारे होते हैं, तो one of them is contribution by sales into hundred. Okay, तो पीवी रेशो किसके बीच में रिलेशनशिप दिखा रहा है यहाँ गिवन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कंट्रीब्यूशन एंड सेल्स में। नेक्स्ट है हमारा question, when the production increases the fixed cost per unit. अब यहाँ पे देखो, एक तो मैं पूछूं आपसे टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, एक है हमारा फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट, इसके दोनों में डिफरेंस है। आपको पता है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट तो सेम रहने वाली है चाहे प्रोडक्शन बढ़ जाए। सपोज अगर हम माने टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हमारी फिफ्टी थाउजेंड है, ठीक है, ये हमने माना है। अब आप ये देखिए, सपोज पहले थी हमारे पास प्रोडक्शन की, अगर हम एग्जांपल लें हंड्रेड यूनिट्स, ठीक है, अब आप हंड्रेड यूनिट्स, अब पर यूनिट अगर फिक्स्ड कॉस्ट निकालेंगे तो आपके पास देखिए कितनी आएगी, फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर यूनिट। ये हमने जस्ट एग्जाम्पल लिया है। और अगर मान लो प्रोडक्शन अब हमारे पास हो गया टू हंड्रेड यूनिट्स का, fixed cost, total fixed cost तो सेम रहने वाली है, तो fifty thousand divided by two hundred अगर आप करते हैं तो आपके पास टू फिफ्टी हो जाता है पर यूनिट।
ओवरऑल सेम है बट पर यूनिट आप देखिए डिक्रीज हो गई है। ध्यान रखना, प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है तो फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट क्या हो जाएगी, डिक्रीज। और अगर प्रोडक्शन डिक्रीज हो रहा है तो फिक्स्ड कॉस्ट पर यूनिट क्या हो जाएगी, इंक्रीज। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट वही रहने वाली है, इसी वजह से तो ये चीज़ समझ आपने एग्जाम्पल से इसको अच्छे से समझना है। नेक्स्ट है question, job evaluation is done for. Job evaluation के बारे में मैंने आपको डिटेल में करवाया है, तो जॉब इवैल्यूएशन किसके लिए किया जाता है? Transfer to better job, fixation of responsibility, wage determination या प्रमोशन के लिए। सो, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि जॉब इवैल्यूएशन का मोटिव क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है securities with maturity of less than one year. ऐसी सिक्योरिटीज़ जिनकी मैच्योरिटी जो है लेस देन वन ईयर होती है, उनको वो कहाँ पे ट्रेड की जाती हैं? ये आपको पता है, कॉमन सा है, मनी मार्केट में। आप लोगों ने सुना होगा, एक होती है हमारी मनी मार्केट, एक होती है हमारी कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट में जो शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज़ होती हैं वो डील की जाती हैं, ठीक है। जैसे आपने सुना होगा ट्रेजरी बिल्स जो कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ हैं, लेकिन इनकी मैच्योरिटी तो वन ईयर से कम ही होती है, और भी बहुत सारी हैं, ठीक है। और कैपिटल मार्केट में जो होते हैं, जो लॉन्ग टर्म होते हैं, वो किए जाते हैं। तो ये मेजर डिफरेंस होता है, आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है question, adding new features to a product is supported by which of the following approaches. देखिए डिफरेंट अप्रोचेज हैं हमारी मार्केटिंग में। अगर हम एक प्रोडक्ट में नए फीचर्स को ऐड कर रहे हैं, कुछ इनोवेटिव ला रहे हैं, कुछ नए फीचर्स को ऐड कर रहे हैं, तो ये कौन सी अप्रोच में आता है? तो ये आता है हमारा प्रोडक्ट अप्रोच में। प्रोडक्ट अप्रोच हमारी कहती है कि अगर आप अपने प्रोडक्ट के यूजर्स बढ़ाएंगे, उसको इनोवेटिव बनाएंगे, तो आपका प्रोडक्ट सेल होगा ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। आपने प्रोडक्ट और प्रोडक्शन में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि जो प्रोडक्शन अप्रोच है वो ये कहती है कस्टमर को अगर रेडिली अवेलेबल, मतलब इजीली अवेलेबल प्रोडक्ट्स, ठीक है, इजीली अवेलेबल, जैसे आप बल्क में प्रोडक्शन करते हैं और सही रेट पे अगर मिल जाएंगे तो वो लोग परचेज़ करेंगे, ये तो प्रोडक्शन अप्रोच कहती है। लेकिन अगर हम बात करें प्रोडक्ट अप्रोच की, तो वो वही बात करती है नए नए फीचर्स की, इनोवेटिव आइडियाज़ की, ठीक है। सो हमने, हमारा आंसर यहाँ पे क्या आने वाला है, adding new features to a product, ये हमारी प्रोडक्ट अप्रोच सपोर्ट करती है। नेक्स्ट है question, what is gate hiring. देखो गेट हायरिंग के नाम से पता चल रहा है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ये क्वेश्चन आपका रिलेटेड है सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट से।
और रिक्रूटमेंट के सोर्सेज को, ये जो टॉपिक है इंटरनल एज एक्सटर्नल, ये आपका टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने आप लोगों के साथ डिटेल में डिस्कस किया है। आप मेरे चैनल पर इसको अगर आप देखेंगे सोर्सेज ऑफ रिक्रूटमेंट, मैंने इसको डिस्कस किया हुआ है, आप सर्च कर सकते हो तो आपको बहुत अच्छे से इसके बारे में क्लैरिफिकेशन हो जाएगा। गेट हायरिंग में क्या होता है, आपने देखा होगा कि क्या होता है कि जो कुछ ऑर्गेनाइजेशन क्या करती हैं, जैसे अपने नोटिस बोर्ड पे कंपनी के, अपनी ऑर्गेनाइजेशन के नोटिस बोर्ड पे या गेट पे जो भी उनको रिक्वायरमेंट अनस्किल्ड वर्कर्स की, ध्यान रखना ज़्यादा हाई पोजीशन की बात नहीं कर रहे, तो वो लगा देते हैं कि जो भी उनको रिक्वायरमेंट है तो वो लोग खुद अप्रोच करते हैं फॉर एम्प्लॉयमेंट। तो गेट हायरिंग का मीनिंग यहाँ पे हो गया to select people who approach on their own for employment in the organisation. Okay, तो आप लोगों को ये क्लियर हो गए होंगे क्वेश्चन। डेली बेसिस पे हर उस पर टेन टेन क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे हैं इन डिटेल, और अब टॉपिक्स की भी डिस्कशन स्टार्ट हो गई है। Okay, thank you so much, keep learning and have a nice day.